हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं अपना last topic soaps and detergent की। इससे पहले का जो वीडियोस हैं उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन डाल दी है, वहां से आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं Soaps क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Soaps का क्लीनिंग एक्शन समझने के लिए हमें एक्टिविटी 4.10 देखनी होगी। Take about 10 ml of water each in two test tube. Add a drop of oil, cooking oil to both the test tube, test tube A and B. सबसे पहले क्या किया हमने, टेस्ट ट्यूब ली ए एंड बी और उसमें हमने ऑयल मिक्स कर दिया। To test tube B add few drops of soaps. Test tube B में हमने Soaps की कुछ ड्रॉप्स डाल दी। Now shake both the test tube vigorously in the same period of time. तो वो वाइगोरसली हमने उसको शेक किया, फिर हमने देखा कि किसमें क्लीनिंग एक्शन ज़्यादा है। तो क्या देखा हमने, जो जिसमें हमने Soap सॉल्यूशन की ड्रॉप डाली थी उसमें हमें क्लीनिंग एक्शन ज़्यादा मिला, ठीक है ना। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसके बारे में। This activity demonstrate the effect of soaps in cleaning. Cleaning action जो है वो Soap का इससे पता लगता है हमारा। Most dirt are oily in nature. ज़्यादातर जो डर्ट होती है हमारी वो कैसी होती है, ऑयली नेचर की होती है, तो वही हमें निकालना होता है। Oil does not dissolve in water, तो ये डिजॉल्व तो होती नहीं है वाटर में, तो ऑयल तो वैसे भी डिजॉल्व नहीं होता है वाटर में। Molecule of soaps are sodium salts of long chain of carboxylic acid. तो जो हमारा Soap होते हैं वो सोडियम और पोटेशियम के सॉल्ट्स होते हैं long chain of carboxylic acid. The ionic end of the soaps interact with water. तो जो आयोनिक एंड होता है Soaps का वो इंटरेक्ट करता है वाटर के साथ में, और जो नॉन आयोनिक एंड होता है वो इंटरेक्ट करता है डर्ट या ऑयल के साथ में। मैं आपको बता देता हूं, ये अगर आप रिप्रेजेंटेशन देखें तो इस तरह से Soap का मॉलिक्यूल आप बनाएंगे। तो ये हमारा होता है आयोनिक एंड, ठीक है, ये हमारा है आयोनिक एंड, और ये दूसरा वाला है हमारा नॉन आयोनिक एंड, ठीक है, नॉन आयोनिक एंड। तो ये हमारा वाटर के साथ में जाता है, स्टिक होता है, और ये डर्ट और ऑयल के साथ में स्टिक होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो ये जब भी डर्ट के साथ में ये स्टिक होता है तो ये डर्ट के साथ में स्टिक हो गया और ये वाटर के साथ में स्टिक हो गया, ये डर्ट के साथ में स्टिक हो गया, ये वाटर के साथ में स्टिक हो गया, ये डर्ट के साथ ये डर्ट है, ये क्या है, डर्ट, ये डर्ट के साथ में स्टिक हो गया, ये वाटर के साथ में स्टिक हो गया, ये ऐसे ही डर्ट के साथ में स्टिक हो गया, ये वाटर के साथ में स्टिक हो गया, डर्ट के साथ में, ये वाटर के साथ में। इस तरह से आपका एक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको बोलते हैं हम मिशेल, जिसको बोलते हैं मिशेल्स। क्या बोलते हैं इसको, मिशेल्स। तो यही हमारा जो मिशेल्स होता है, जो स्ट्रक्चर बनता है, यही क्लीनिंग एक्शन प्रोवाइड करता है। देखिए यहाँ स्ट्रक्चर इसका आपने देखा भी होगा, this is the formation of micelle. ये हमारा ऑयल है, तो ये एंड हमारा ऑयल के साथ में स्टिक हो गया, और जो दूसरा आयोनिक एंड है वो हमारा वाटर के साथ में स्टिक हो गया, ठीक है। चलिए इसको डिटेल में देख लेते हैं मिशेल को। यहां से देखिए, micelle soaps are molecule in which the two ends have different properties, one is hydrophilic, ठीक है। तो ये वाला जो एंड है ये हाइड्रोफिलिक है, और ये नीचे वाला जो एंड है वो हाइड्रोफोबिक है। तो ये वाटर के साथ में रहता है। हाइड्रोफिलिक का मतलब जो हाइड जो वाटर को अफेक्ट, अफेक्शन, जो वाटर से अफेक्शन रखे, प्यार रखे। और दूसरा एंड होता है इसमें हाइड्रोफोबिक, ये किसके साथ स्टिक रहता है, ये डर्ट के साथ में स्टिक रहता है, ठीक है। यानी ये अगर ऐसे मॉलिक्यूल दोबारा से बनाऊं तो ये हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक और ये हाइड्रोफिलिक, ये हमारा हाइड्रोफिलिक। क्लियर? ठीक, तो इसी तरह से इसका मिशेल का फॉर्मेशन होता है। ये हमारा डर्ट है, तो इसके साथ में हाइड्रोफोबिक एंड और यहाँ हाइड्रोफिलिक एंड। क्लियर है? देखिए ये डर्ट ऑयल है, ये ऊपर वाला हाइड्रोफिलिक एंड और पीछे वाला, ये नीचे वाला, ये क्या है, हाइड्रोफोबिक एंड। तो ये हाइड्रोफोबिक एंड डर्ट से चिपकता है, स्टिक होता है, और ये डर्ट को इस तरह से अपने साथ स्टिक करके वाटर के सरफेस पे ले आता है, और डर्ट और जो ऑयल होती है वो हमारी वो क्या हो जाती है, आउट हो जाती है। इसी मिशेल स्ट्रक्चर से ही क्लीनिंग एक्शन हमें मिलता है सोप का। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है कि जब आप, ठीक है, ठीक है, बाथिंग के टाइम में कुछ वाइट कलर का आपके शरीर पर रह जाता है, आपने देखा होगा। और ऐसे ही वॉश, वॉश बेसिन भी देखिए तो वहाँ भी वाइट कलर का एक प्रेसिपिटेट टाइप का रह जाता है। ये होता है इनसॉल्युबल सबस्टेंस, जिसको हम स्कम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्कम। ये स्कम की वजह से होता है। अब होता कब है? ये होता है इन हार्ड वाटर, जहाँ का पानी जो है वो खारा होता है, हार्ड होता है। ठीक है, और हार्ड वाटर में क्या होते हैं? हार्ड वाटर में होते हैं आपके मैग्नीशियम एंड कैल्शियम के सॉल्ट्स होते हैं। ठीक है, this is caused by reaction of soap with calcium and magnesium salt. तो जो सोप होता है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स के साथ में इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, मतलब घुलता नहीं है। ठीक है, तो घुलेगा नहीं तो क्या बनाएगा? स्कम। ठीक है, इसको, इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हमारे पास एक और कंपाउंड है जिसको हम बोलते हैं Detergent. ये उससे अच्छी क्लीनिंग एजेंट है। जो Detergent है वो अच्छा क्लीनिंग एजेंट है सोप से। Detergent are generally sodium salt of sulphonic acid और अमोनियम सॉल्ट्स ऑफ क्लोराइड और ब्रोमाइड आयन। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। Both have long chain of carbon. ठीक है, लेकिन ये कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ में इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट या इनसॉल्युबल सब्सटेंस को फॉर्म नहीं करते हैं, इसीलिए ये इजी क्लीनिंग एक्शन प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.